कि आज की जो वीडियोए इस मैं आपको टेबल के बारे मताना है कि Microsoft Word में अगर हमें टेबल बनाना है तो हम किस तरह से टेबल बना सकते हैं जो टेबल तो इसमें जो इंसर टेबल है इंसर टेबल में मारपस कि कुछ आपके बास बॉक्स दिखाई दे रहे हैं यह लिमिट है कि इसमें आपके कॉलम कर सकते हैं तो जितनी रोज और जितने कॉलम हमें चाहिएं वहां से हम सेलेक्ट करेंगे और एक्जांपल हमने वह 5 रोज और 4 रोज बनाना है तो हमने कहाए है 1-2-3-4 फाइब है और यहाँ पर टिक किया और क्लिक करते ही है आपका है अब आप देख सकते हैं कि आपकी स्क्रीन पर जो है वह 5 कॉलम्स 1-2-3-4-5 और जो है वो four rows आपकी बनके तहीहार होगी तो टेबल में कहाँ कि हमें टेबल के कुछ contents के बारे में बताऊना चाहिए कि टेबल में basically क्या-क्या contents होते हैं तो टेबल में हमारे main contents है उसका एक तो रो रो हम इसको यह जो आपका यहां से यहां तक ही जो आपको दिखाई दे रहा है horizontally इसको हम row बोलते हैं तो यह row number one row number two row number three row number four और दूसरा component होगे इसका columns का column number one column number two column number three column number four column number five तो जितने भी हमारी requirement होगी इसके accordingly हम number of rows column यह rows and columns कम यह ज्यादा बना सकते हैं तो कितनी rows कितनी columns का चाहिए और यह आपको lines दिखाई दे रही है black color की जो line है इसको border बोलते है टेबल का जो border है कि जो cells है उसके लिए जो border हमने बनाया है यह black color का border हो गया आपका तो एक border हो गया component और जो last component है that is that is cell कि यह जो आपका rows और columns को बिना के जो एक बॉक्स बनके निकल के आता है इस बॉक्स को जो हम cell बोलते हैं created by the combination of row and column की row and column का यहां पर भी यह भी आपका cell है यहां पर भी यह भी आपका cell है यह भी cell है तो हमने जो information लिखनी होटे टेबल के अंदर हम वह इन डायलोग बॉक्स ओपन हो जाता है इस डायलोग बॉक्स के अंदर वह कुछ ऑप्शन आप से पूछता है कुछ इजए पूछते हैं कि टेबल का साइज टेबल का साइज मतलब कि कितने कॉलम से हैं कितने रोज से हैं तो यहां पे आप मैनोली जो है टाइप भी कर सकते हैं और यह जो arrows आपको दिखाई दे रहे हैं अप साइड वाला arrow से जो है वो इंकरीज करते हैं अंबर नुदैर के बारे में कि जो इंडर dinosaurs ऐसे अबные थी स्रीकें हने के गत्रतर्व उपने साइब सब्सक्रूस और पर बंड़ जाएगा विसके बार subscription में तो उस information के लिए पूछ रहा है कि auto fit behavior के बारे में कि fixed column width अगर आप इस पर click कर देंगे तो column की width जो है वो fix रहेगी वो change नहीं होगी जो contents है उसका column की width उसके accordingly change नहीं होगी और auto fit to contents की जो contents है उन contents के accordingly जो है वो column की width automatically कम यह ज़्यादा हो सकती है and auto fit to windows से क्या होगा जो आपके contents है window size जयाने कि आपका pay size है उसके accordingly fit होगे तो आप जो है जो आपकी requirement है उसके accordingly select कर सकते है कि हमें जो है वो column की width है वो कि accordingly चाहिए fix है है या contents के accordingly करनी है या add realizes वहम यहां से select कर सकते हैं हुए हमने फेलेक्ट किया उसके बाद हैं एक हमें आपलाई करने हैं तो हम औक हे पेल्ग कर तोजब्सक्राइब कर सकते हैं कर देया अब हमारा झसे क Early All आ डहे시Mag 他 हम cam 23456च Gente कलर और यहां पर जो है इसके फार्माइटिंग के लिए और पस different options हैं जिनसे हम उसको टेबल को फॉर्मेट कर सकते हैं और बते साथ में कुछ एक दो चीज़ें और रहेगी हैं यहां पर पस टेबल वाले से टेबल बनाना चाहते हैं तो यहां पर Excel प्रेटीट पर आपको क्लिक करना पड़ता है कि कुछ टेबल के पास अपने पास बने हुए जैसे आपको यहां पर स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं कि इसलेक्ट करेंगे और वो टेबल जो है आपके डॉक्मेंट में बन जाएग तो यह टेबल हमने बनाया है इसकी दिजाइनिंग के लिए हमारे पास कुछ ऑप्षेंड आपर टेबल टूल जहां पर आपकी टाइटल बार एक्टि आपके और इसकी एक्टीड करेंगे तो यह अपर यह जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे है चैन्ज हुजाएगा जैसे हमें चाहिए उसके काडिंग लीव बनके त्यार हो जाता है तो जो भी कलर है जो भी स्की में आपको शूट करती है उसके काडिंग लीआ प्रोडिंग कर सकते हैं मल्टिपल ऑप्शन ने उसके टेबल स्टाइल के यहां पर और वह आप चेंज कर स इसे इसे सीर्फ ốngस्च कर जो से ले सकते हैं सिरफ टाप के लिए जाहिए तो आपर लेक्र वादर के लिए तो इससरे से इनदर वाल बॉल沒錯 ऐसे स्टेस्लेक के लिए कोई बार्डर दिखाय ने तो बुक कर सकते हैं यहां आपने उसके सारे बॉलक्र आने चाहिए उसके out lines भी बाहर वाले भी अंदर वाले भी तो all border है और outside outside के जाहिए बीच के cells में आपको नहीं classify करना नहीं चाहिए lines तो सिरफ outside border कर सकते है inside water जी यानि कि सिरफ बाहर वाली lines नहीं चाहिए तो आप inside water पर click कर सकते हैं सिरफ horizontal lines और यह वाला option चाहिए तो यहां से स्थी किया सकते हैं तो यह बॉडर्डर जैसी हमारी रिक्वार्मेंट उसके एक्वार्डिंड लिए हम टेबल के लिए चूज कर सकते हैं कасти जो भी कालर की रिखॐार्मेंट है कि हमें इस इसल में यह कडिसे बाइन के ऑप च्छेंच कर सकते हैं और यहां पर यह आप के पार दिखाई दे रहे हैं यह उसकी बाइडर की बाइडर की जो लाइन है या कितनी मोड की चाहिए सिंगल चाहिए डॉन चाहिए डाड़िड चाहिए डबल चाहिए ट्रिपल चाहिए और एक लाइन मोठीट लाइन पतली तो इस भी ऐसाम से पर सारेom स्ट ऑथ बहुत सारे कारे जिसके वघु हैं वेवी बॉडर्डुर ग्रहिए आपको के लिए आपको जो है वह इंसर्ट टैब में जाना पड़ेगा इंसर्ट में टेबल में जाएंगE और वहां पर जो है या तो आप इंसर्ट टेबल से डैलोग सब्सक्द करके यह आपको सब्सक्राइब अब अब। करें लास्ट बॉक्स पर राइड कॉर्म में रॉटम में आये गा स्कुरू नेकर वाहं पर क्लिक करें करेंगे दो सब्सक्राइब das थैjo Microsoft वर्ड में टेबल बनाया जाता है